सरदार वल्लभ भाई पटेल के एक सौ अड़तालीसवीं जयंती के अवसर पर युवा जदयू द्वारा purnea शहर के टाउन हॉल में जयंती समारोह सह सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। इस अवसर पर purnea सांसद संतोष कुशवाहा ने कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि देश के पहले उप प्रधानमंत्री व गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल किसानों के सबसे बड़े हितैषी थे। उन्होंने किसानों के लिए खेड़ा सत्याग्रह और बारदोली सत्याग्रह कर यह बताने का काम किया था। उन्होंने देश के स्वतंत्र होने के बाद देश के एकीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, जिसके बाद वे लौह पुरुष कहलाए थे। देश के अधिकांश नेता और लोग चाहते थे कि सरदार देश के प्रधानमंत्री बने, लेकिन उन्होंने देश हित को सर्वोपरि मान प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार बनना अस्वीकार कर दिया था। उन्होंने कहा कि bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी सरदार पटेल के पद चिन्हों पर चलकर bihar को अग्रणी राज्यों की सूची में खड़ा किया है। वर्ष दो हज़ार पाँच में सूबे के विकास के मामले में क्या स्थिति थी, आज purnea कितना बदल चुका है। सड़क और पुल पुलिये का जाल बिछ चुका है, घर घर बिजली और नल का जल पहुंच चुका है। पंचायत चुनाव में अति पिछड़ों को आरक्षण, नौकरी में बेटियों को आरक्षण और अब जाति आधारित गणना के आधार पर विकास का रोड मैप तैयार कर वंचितों को उनका हक दिया जाएगा। सांसद संतोष कुशवाहा ने कहा कि एक साल में दस लाख युवाओं को नौकरी देकर bihar देश में नजीर बनने वाला है। कहा कि purnea में सिक्स लेन सड़क, university, engineering college, medical college क्या नहीं है, लेकिन दुख की बात है कि एयरपोर्ट के मामले में केंद्र सरकार ओछी राजनीति कर रही है और हमें हमारे हक से वंचित रखा जा रहा है। उन्होंने कहा कि भारत के पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय इंदिरा गांधी की पुण्यतिथि पर भी उन्हें याद करते हुए श्रद्धांजलि अर्पित किया गया। इस अवसर पर युवा जदयू के अनेक नेताओं ने लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल के जीवनी पर प्रकाश डाला। कार्यक्रम के अंत में युवा जदयू के जिलाध्यक्ष राजू मंडल ने सबों का आभार व्यक्त करते हुए संगठन का विस्तार कर जिला कार्य समिति सहित प्रखंड अध्यक्षों की घोषणा की।
देखिए, आज युवा जनता दल यू के द्वारा सरदार पटेल की एक सौ अड़तालीसवीं जयंती इस टाउन हॉल में मनाई जा रही है और सरदार पटेल इस देश के लिए कितने महत्वपूर्ण थे ये किसी से छिपी हुई नहीं है। आज अगर सरदार पटेल नहीं होते, जो छोटी छोटी रियासत थी इस देश में, वो एकजुट नहीं हो पाता। आज जो भारत का स्वरूप है, सरदार पटेल नहीं होते तो वह स्वरूप अलग होता। आज सरदार पटेल नहीं होते तो आज देश का यह स्वरूप तो नहीं होता। और हमेशा सरदार पटेल ने देश को आगे रखा और अपने पद को पीछे रखा, जो उनको महान बनाता है। चाहे वो किसान आंदोलन हो, चाहे देश को एकजुट करने की बात हो। आज तो हम नौजवानों से यही कहना चाहेंगे कि जो सरदार पटेल जी ने जो रास्ता चुना, हम युवाओं को, हम सबों को उस रास्ते पे चल के देश को और मजबूत करने की आवश्यकता है। और त्याग भाव से देश आगे, देश सर्वोपरि है, राष्ट्र सर्वोपरि है, इसके निर्माण के लिए हम सबको मिलकर काम करने की आवश्यकता है और सरदार पटेल के रास्ते पे हम सबको चलने की आवश्यकता है।
जा रहा है, जो कि हमारे purnea जिला अंतर्गत चौदह प्रखंड का कमेटी विस्तार होगी और जिला कमेटी का भी विस्तार किया जाएगा। सभी को जिला कमेटी में जो भार दिया जाएगा उसमें हमारे युवा जदयू के जो साथी हैं इसमें भरपूर से इसमें मतलब पार्टी के लिए काम करेगी। और जो आज जो ये काफिला देख रहे हैं ये हमारे आज purnea जिला के मतलब जो है मतलब अंतर्गत purnea जिला के अंतर्गत आने वाले मतलब हर एक प्रखंड से यहाँ लोग आए हुए हैं, हर एक पंचायत से लोग आए हुए हैं, हर एक वार्ड से लोग आए हुए हैं। ये आप लोग देख रहे हैं नज़ारा। इसके लिए हम लोग मतलब जो भी युवा युवा जदयू के जो साथी हैं हम उनको तहे दिल से आभार और धन्यवाद करते हैं। धन्यवाद।